नमस्कार आपदा बिहार प्लस देख रहे हैं मैं हूँ प्रमबेर सिंग गंडग नदी के बढ़ते जलिस्तर के बाद सारण में भी एक बार बाट का डड़ लोगों को फिर से सताने लगा है जिससे लोग पलाइन करने को जुगार में अभी से ही लग गये हैं जिसको लेकर ल रात बात का पानी परविश्क कर गया जिसका रन तरहियां के स्वगुणी और पानापूर के रामपूर समय बह गये हैं में भी शीन को बीयाह कर ले जाने आया और नाव पर उसकी विदाई करने परई जरासल तरहिया पानापूर्ट सीमा वर्ती छेत्र सगुनी रामपूर्ट के रहने वाले दिली प्थनी की पुत्री सीला कुमारी की साधी गुरुवा की रातरी में हो रही थी साधी के लिए बराती गारीों पर बेटकर बरात आई लर्की पक्षवाले बरातीयों का खुब स्वागत भी किये रात में खाना खाने के बाद कुछ बराती गारी से वापस चले गए और कुछ रुख गए दुलहा भी साधी के लिए दर्वाजे पर आया साधी की रस्म शुरू ही लेकिन इसी बीच गंड़के बढ़ते जरिश्तर से एकाएक गाउं में बार्ड का पानी घुज गया और वहां बार्ड जैसे बेकाबू हालात हो गया जिससे दुलहा दुलहन संग बराती भी बार्ड के पानी में घिर कर फस गये और आलम यह हुआ की सुबह नाव पर बैठा कर दुलहा दुलहन और बरातीयों को विदा करनी परी बरात मसरक थना चेतर के चैनपूर चहियारा से तरया पानपूर सीमा वरती चेतर सगुनी रामपूर्दर में आई थी जहां दुलह को साजी के दिन ही बार्ड के पानी का दर्शन हो गया फिलहाल गाउं समित आत्पास की इलाके में बाड जैसे हालात बन गये हैं और लोग उची स्थानों पर प्लाइन करने के मूड में हैं